नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम आप सभी लोगों को option trading के बारे में बताने वाले हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आप बिगनर्स हैं, नए नए option trading करना चाहते हैं, मतलब नए नए डीमेट अकाउंट ओपन किए हैं या फिर नहीं किए हैं, option trading से कुछ पैसा अर्न करके अपना कुछ पॉकेट मनी अर्न करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है दोस्तों। और हम अपने चैनल पे option trading, intraday trading, share market से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते रहते हैं दोस्तों। तो दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे हिट कर लेना। Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लेना दोस्तों option trading से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने अपना ग्रो ऐप में लॉगिन किया हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं। अगर आपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किए हैं तो ग्रो और Angel One ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, जाके वहाँ से आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं दोस्तों। तो जैसे ही डीमैट अकाउंट ओपन करके आपको आईडी पासवर्ड मिलेगा, आईडी पासवर्ड के बाद आप लॉगिन करेंगे, चाहे Angel One में लॉगिन करें, ग्रो में सेम ही प्रोसेस होता है दोस्तों, लेकिन मैं आपको ग्रो ऐप में बताने वाला हूँ। ग्रो ऐप में देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस दिखेगा दोस्तों, ठीक है। अगर आप बिगनर्स हैं तो आपको निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में ही option trading करना चाहिए और इंडेक्स जो कि निफ्टी फिफ्टी में भारत का टॉप फिफ्टी कंपनी लिस्टेड होते हैं दोस्तों। जो कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं करता है उसको बाहर कर दिया जाता है, फिर नए कंपनी उसमें ऐड करते हैं। तो निफ्टी फिफ्टी ज़्यादा वोलेटाइल भी नहीं होता है, उसमें प्राइस ज़्यादा ऊपर नीचे भी नहीं होता है। बैंक निफ्टी में ज़्यादा प्राइस ऊपर नीचे होता है तो आप संभाल नहीं पाएंगे दोस्तों, जल्दी लॉस हो जाएगा। इसलिए आपको निफ्टी फिफ्टी में ही करना चाहिए। लेकिन उससे पहले आपको अपने बैलेंस यानी कि आपके फंड्स ऐड करना पड़ेगा। आपके जो भी वॉलेट है उसमें आपको फंड्स ऐड करने के लिए यहाँ आपको प्रोफाइल में जाना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर ऐड मनी में देख सकते हैं, ऐड मनी का जो ऑप्शन दिख रहा है इसमें आपको क्लिक करके ऐड मनी करके आपको एन ई एफ टी या फिर गूगल पे, फ़ोन पे, यू पी आई से आप यहाँ पर पैसा ऐड कर सकते हैं दोस्तों। मिनिमम आपको तीन हज़ार पच्चीस सौ रुपये ऐड करना पड़ेगा, तभी आप यहाँ से अच्छे से option trading कर पाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी को ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही निफ्टी फिफ्टी को ओपन करेंगे आपको इस तरह से इंटरफेस दिखेगा दोस्तों। यहाँ पर ऊपर में आपको ऑप्शन चेंज दिखेगा, यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी का नाम दिखेगा, निफ्टी फिफ्टी आज कितना ऊपर गया है, अभी कितना प्राइस चल रहा है, सारा चीज़ यहाँ पर दिखाएगा दोस्तों। एक सौ नौ पॉइंट, एक सौ दस पॉइंट अभी बढ़ा हुआ है निफ्टी फिफ्टी का, देख सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको वन डे में दिखा रहा है। उसके बाद आप वन वीक का भी देख सकते हैं, वन वीक का में कितना गया है, वन मंथ में कितना गया है, वन ईयर में, फाइव ईयर में, ऑल में क्लिक करके भी देख सकते हैं। इसको एनालाइज कर सकते हैं दोस्तों। जैसे कि वन वीक में मैं क्लिक करूँगा तो देख सकते हैं वन वीक में एक सौ पंचानबे पॉइंट प्लस हुआ है और वन मंथ पे करूँगा तो सेवेंटी सेवन पॉइंट ही प्लस हुआ है, क्योंकि ऊपर नीचे होते रहता है। उसके बाद वन ईयर में भी करके देख सकते हैं। चार्ट को आपको बड़ा करने के लिए यहाँ पर क्लिक करना होगा दोस्तों। चार्ट बड़े <clears throat> बड़ा हो जाएगा, बड़े में आप देख सकते हैं। अगर छोटे में भी यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको कैंडल स्टिक दिखेंगे चार्ट इस तरह से, ठीक है। पहले लाइन दिख रहे थे, अभी कैंडल स्टिक दिख रहे हैं। तो बड़ा करने के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा, आगे मैं बताऊंगा। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर कुछ सजेशंस आएगा, कौन सा कॉल पुट्स लेना चाहिए। उसके बाद निफ्टी फ्यूचर्स आएगा, व्यू ऑप्शन चेन में क्लिक करके यहाँ पर आपको ऑप्शन चेन खुल जाएगा दोस्तों, ठीक है।
ऑप्शन चेन में आपको कन्फ्यूजन नहीं होना है दोस्तों। यहाँ पर सबसे ऊपर में आपको निफ्टी फिफ्टी का नाम दिख रहा है, देख सकते हैं। अगर आप बिगनर्स हैं तो मैं बता रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर एक्सपायरी डेट दिख रहा है दोस्तों, देख सकते हैं मई दो, मई नौ, मई सोलह ये एक्सपायरी डेट है, यानी कि वीकली एक्सपायरी होता है हर थर्सडे को। जो आपको ऑप्शन दिख रहे हैं सारे एक्सपायरी होते हैं। तो मई दो को नेक्स्ट एक्सपायरी है, लास्ट लेटेस्ट एक्सपायरी। उसके बाद मई नौ है, मई सोलह है। तो आप नेक्स्ट एक्सपायरी में भी आप option trading कर सकते हैं, मई सोलह में भी कर सकते हैं, मई तेईस में भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें ज़्यादा मार्केट वोलेटाइल नहीं होगा। देख सकते हैं यहाँ पर मैं नौ में मैं क्लिक किया तो यहाँ पर मार्केट ऊपर नीचे नहीं हो रहा है दोस्तों, देख सकते हैं। और मैं दो में जैसे क्लिक करूँगा यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस ऊपर नीचे हो रहा है, क्योंकि लेटेस्ट एक्सपायरी है। तो अभी मंडे है आज, अगर थर्सडे को अभी तीन चार दिन, तीन दिन बचा हुआ है तो भी यहाँ पर एक्सपायरी ऊपर नीचे हो रहा है प्राइस, ठीक है। उसके बाद साइड में यहाँ पर आपको कॉल प्राइस दिखता है दोस्तों, देख सकते हैं, और साइड में पुट प्राइस दिखता है। और यहाँ पर प्राइस है, इसको ओ आई डाटा भी देख सकते हैं दोस्तों। ओ आई डाटा मतलब ओपन इंटरेस्ट डाटा होता है, जिसके हम एनालाइज करके हम सपोर्ट रेजिस्टेंस बना सकते हैं या फिर मार्केट ऊपर नीचे जाएगा वो पता कर सकते हैं। जैसे कि अभी मार्केट यहाँ पर प्राइस चल रहा है दोस्तों निफ्टी फिफ्टी का बाईस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस, ठीक है। अगर इसमें जिस साइड, जैसे कि कॉल साइड में अगर ज़्यादा ओ आई डाटा है यहाँ पर, जैसे कि बाईस हज़ार पाँच सौ पचास में, ठीक है, बाईस हज़ार पाँच सौ पचास में ओ आई डाटा किस साइड ज़्यादा है देख सकते हैं। कॉल साइड में एक लाख चौवन हज़ार छः सौ एक है, पुट साइड में एक लाख तिरालीस हज़ार चार सौ उनतीस है। तो ज़्यादा कॉल साइड में है, कॉल साइड में ज़्यादा ओ आई डाटा रहेगा तो मार्केट गिरने का चांस रहता है दोस्तों। अगर पुट साइड में ज़्यादा ओ आई डाटा रहता है तो मार्केट ऊपर उठने का चांस रहता है। ये हंड्रेड परसेंट काम नहीं करता, लेकिन थोड़ा बहुत काम करता है दोस्तों। ओ आई डाटा से इसे आप पता कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप प्राइस में जाएंगे तो यहाँ पर प्राइस, प्राइस देख सकते हैं, यहाँ पर चल रहा है दोस्तों। इसमें कॉल प्राइस जैसे कि मार्केट ऊपर जाने से कॉल प्राइस खरीदते हैं, आपको मालूम होगा, मार्केट नीचे गिरने से पुट प्राइस खरीदते हैं, ठीक है। कॉल प्राइस जैसे कि अभी मार्केट बाईस हज़ार पाँच सौ बत्तीस चल रहा है, अभी बाईस हज़ार पाँच सौ पचास जाएगा, बाईस हज़ार छः सौ जाएगा। चार्ट में आप एनालाइज करके देख सकते हैं कि मार्केट किधर जा रहा है, ठीक है। बाईस हज़ार पाँच सौ पचास, बाईस हज़ार छः सौ, तो आप कॉल साइड का एंट्री ले सकते हैं, कॉल साइड का कुछ भी खरीद सकते हैं। इन द मनी का आपको अगर बिगनर्स है तो इन द मनी खरीदना चाहिए दोस्तों। In the money, out the money, at the money क्या होता है उसके लिए मैं पहले से वीडियो बनाया हूँ, अपने चैनल पर जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। अगर इन द मनी खरीदेंगे तो आपको लॉस भी कम होगा और प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा दोस्तों। एट द मनी भी ले सकते हैं, लेकिन O T M out of the money नहीं लेना है आपको। अगर बिगनर्स है तो ले भी सकते हैं, लेकिन अगर आप एक्सपीरियंस हो जाएंगे तभी आपको आउट ऑफ द मनी ख़रीदना है, उससे पहले नहीं ख़रीदना है। मान के चलिए अभी यहाँ पर बाईस हज़ार पाँच सौ पचास जाएगा कॉल, तो मेरे को बाईस हज़ार पाँच सौ पचास का कॉल साइट का एक सौ अट्ठाईस रुपये अभी चल रहा है, इसको ख़रीदना है मेरे को। जैसे ही क्लिक करूँगा इस तरह से इंटरफेस दिखेगा दोस्तों। तो यहाँ पर डायरेक्टली आप चार्ट भी देख सकते हैं, बाईस हज़ार पाँच सौ पचास का चार्ट देखने के लिए इसमें आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर चार्ट दिख जाएगा दोस्तों। बाईस हज़ार पाँच सौ पचास का अभी एक सौ सत्ताईस रुपये चल रहा है।
और यहाँ पर ये मार्केट गिर रहा है, देख सकते हैं। तो इस तरह से आप देख, चार्ट खुल गया है, अभी देख सकते हैं एक सौ सत्ताईस चल रहा था, अभी नीचे आ रहा है एक सौ चौबीस, यानी कि मार्केट ये गिर रहा है अभी। देख सकते हैं रेड कैंडल बन रहा है, मार्केट गिर रहा है, तो इसको आप नहीं ले सकते। तो आप पुट साइड का आपको ख़रीदना पड़ेगा, तभी आपको प्रॉफिट होगा दोस्तों, ठीक है। मार्केट यहाँ पर अब ये हम लोग मतलब कुछ पर्टिकुलर जो ऑप्शन है उसका चार्ट देख रहे हैं, निफ्टी का चार्ट नहीं देख रहे हैं दोस्तों, ठीक है। अगर आपके पास लैपटॉप है तो आप दोनों चार्ट भी एक साथ देख सकते हैं, मोबाइल में नहीं देख पाएंगे दोस्तों। उसके बाद जैसे ही इसको मेरे को ख़रीदना है तो मैं बाई में क्लिक करूँगा दोस्तों, सेल तो नहीं कर पाएंगे, ऑप्शन सेल करने के लिए बहुत सारे पैसे लगता है। उसके बाद यहाँ पर ऊपर में आपको निफ्टी फिफ्टी बाईस हज़ार पाँच सौ पचास का कॉल दिखा देगा दोस्तों, और प्राइस दिखाई देगा ऊपर नीचे हो रहा है। और यहाँ पर आपको डिलीवरी और इंट्राडे का ऑप्शंस दिखाई देगा, तो आपको डिलीवरी में ही रहने देना है। उसके बाद यहाँ पर quantity one lot into twenty five हो गया है अभी, पहले पचास, एक लॉट में पचास क्वांटिटी रहता था निफ्टी फिफ्टी में, अभी पच्चीस क्वांटिटी हो गया है दोस्तों। तो आपको और सुविधा हो गया कि आप कम पैसों में भी एक लॉट खरीद के आप ट्रेडिंग सीख सकते हैं या फिर कर सकते हैं। पहले पचास क्वान्टिटी था तो एक सौ रुपये का अगर लेंगे तो आपको पाँच हज़ार रुपया पड़ जाता था, अभी पच्चीस सौ रुपया या फिर छब्बीस सौ रुपया में आप ले सकते हैं एक लॉट दोस्तों, ठीक है। तो एक लॉट में आपको पच्चीस क्वान्टिटी आ रहा है, आपको दो लॉट तीन लॉट लेना है तो आपको ऐसे बढ़ा सकते हैं, लेकिन आप बिगिनर्स हैं तो आपको सिर्फ एक लॉट में ही ट्रेडिंग करना चाहिए दोस्तों, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर प्राइस दिख रहा है, प्राइस आपको मार्केट प्राइस दिख रहा है, तो आप लिमिट प्राइस लगा के भी ले सकते हैं। लिमिट प्राइस कैसे लगाएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो लिमिट प्राइस लग जाएगा दोस्तों। लिमिट प्राइस यहाँ पर आप कैसे लगाएंगे, जैसे कि अभी एक सौ इकतीस चल रहा है तो यहाँ पर मेरे को एक सौ पच्चीस में लेना है तो एक सौ पच्चीस लगा दूंगा यहाँ पर। उसके बाद अप्रॉक्स रिक्वायर्ड क्वांटिटी आपको यहाँ पर तीन हज़ार एक सौ बावन रुपये लग रहा है। तो यहाँ पर आपको दोस्तों एक सौ पच्चीस रुपये आप डाल के यहाँ पर लिमिट लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एड मनी का ऑप्शंस दिखा रहा है क्योंकि हमारे बैलेंस यहाँ पर नहीं है। अगर बैलेंस रहता तो यहाँ पर बाई का ऑप्शंस दिखाता, तो जैसे ही बाई करेंगे वो ऑटोमेटिक आपके पोजीशंस में चले जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये तो परचेज मतलब डिलीवरी कैसे लेते हैं आप, option trading में कैसे खरीदते हैं वो बता दिया मैं आपको। अभी चार्ट रीडिंग करना बता देता हूँ दोस्तों, चार्ट कैसे रीडिंग करेंगे आप। अगर बिगनर्स हैं तो मोबाइल में भी चार्ट रीड कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा, चार्ट को बड़ा करना होगा दोस्तों। जैसे ही चार्ट को बड़ा करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं चार्ट खुल गया है। और मार्केट आज कहाँ पर ओपन हुआ था दोस्तों देख सकते हैं, आज उनतीस तारीख है, ठीक है, उनतीस तारीख है। तो आप मार्केट यहाँ पर स्टार्ट हुआ दोस्तों, ठीक है। ग्रीन कैंडल ऊपर नीचे से स्टार्ट होकर ऊपर जाता है और रेड कैंडल ऊपर से स्टार्ट होकर नीचे आता है, जैसे ही आप जानते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ स्टार्ट होकर नीचे सीधा ऊपर गया दोस्तों। यहाँ पर आप अगर एंट्री लेते तो आपको यहाँ पर टारगेट मिल सकता था आपको वन इस टू वन का। उसके बाद उसके बाद यहाँ पर मार्केट रेड कैंडल बनाया, रेड कैंडल बनाने के बाद देख सकते हैं रेड कैंडल जैसे बना है, फिर नीचे आया दोस्तों, फिर नीचे जाने के बाद फिर यहाँ पर ऊपर गया दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर आप रिवर्सल ट्रेडिंग करके भी यहाँ पर आप प्रॉफिट बना सकते थे दोस्तों। रिवर्सल ट्रेडिंग कैसे, अभी नीचे जा रहा है मार्केट, थोड़ा सा नीचे गया, फिर ऊपर गया दोस्तों, तो अब फिर नीचे अभी साइडवेज हो गया है मार्केट, यानी कि अभी ग्रीन कैंडल बन रहा है। लेकिन अभी सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे लगाते हैं वो भी मैं बता देता हूँ आपको। सपोर्ट जैसे कि नीचे लगता है, आपको मालूम होगा सपोर्ट कैसे है। यहाँ पर आपको लाइन में क्लिक करना है, हॉरिजॉन्टल लाइन लेना है, जैसे कि नीचे सपोर्ट। सपोर्ट किसको बोलते हैं, मार्केट जहाँ पर नीचे आके बार बार ऊपर उठ जा रहा है, उसको तोड़ नहीं पा रहा है, उसको सपोर्ट बोला जाता है दोस्तों। और रेजिस्टेंस जहाँ पर ऊपर से नीचे आ जा रहा है, जिसको ऊपर और तोड़ नहीं पा रहा है, उसको बोला जाता है रेजिस्टेंस। जैसे कि ये ऊपर वाला लाइन हो गया रेजिस्टेंस हमारे लिए, क्योंकि यहाँ से मार्केट बार बार नीचे गिर रहे हैं, और इस नीचे वाला लाइन हो गया सपोर्ट, यहाँ से बार बार ऊपर उठ रहा है। तो ये सपोर्ट रेजिस्टेंस को जब भी ब्रेक करेगा तो आपको थोड़ा फिर कंफर्मेशन का वेट करना है, फिर वहाँ से आप ले सकते हैं दोस्तों एंट्री, ठीक है। अभी ग्रीन कैंडल बन रहा है, देख सकते हैं मार्केट में। अगर रेजिस्टेंस को ब्रेक किया और दूसरा कैंडल नेक्स्ट कैंडल बना तो वहाँ पर आप एंट्री ले सकते हैं कॉल साइड में दोस्तों, ठीक है। तो इस तरह से आप चार्ट को देख के यहाँ पर अगर यहाँ पर आप अपना टारगेट और जो भी आपका one is to one, one is to two का टारगेट आपको सेट करना पड़ेगा दोस्तों, तभी आप option trading में regular income कर सकते हैं और पैसा कमा सकते हैं दोस्तों। बहुत सारे रूल्स होते हैं, उसको फॉलो करना पड़ता है। और यहाँ पर आपको बहुत सारे टूल्स दिख रहे होंगे, सारे टूल्स को आपको आप यहाँ सारे टूल्स यूजेबल नहीं है दोस्तों, लेकिन कुछ कुछ टूल्स आप यूज़ कर सकते हैं, उसके लिए हम अलग से वीडियो बनाएंगे। यहाँ पर आप ट्रेंड लाइन, सपोर्ट, रेजिस्टेंस सारा बना सकते हैं। तो मोबाइल में भी आप चार्ट रीड कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन आपके पास दो मोबाइल होना चाहिए, एक मोबाइल में चार्ट रीड करना है और दूसरे मोबाइल में आप ऑर्डर पंच करने के लिए। लेकिन एक ही मोबाइल में आप चार्ट भी रीड करेंगे, ऑर्डर भी पंच करेंगे तो आप लॉस में जा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दो मोबाइल से कर सकते हैं आप, फिर एक लैपटॉप होना चाहिए, एक मोबाइल होना चाहिए, तभी आप option trading में सक्सेस हो पाएंगे। और टाइम देना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं एक नए वीडियो पे नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।